हेलो एवरीवन, सबसे पहले तो मेरे चैनल में आपका स्वागत है। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, एकता बायोलॉजिस्ट के नाम से है। इसमें आप देख सकते हैं सारे की सारी वीडियोस जो है विजिबल दिख रही होंगी आपको। Metal and non metals, M C Qs for tenth class. Basically ये टेंथ से लेके ट्वेल्थ तक के यहाँ पर टॉपिक है। टेंथ की साइंस के टॉपिक है यहाँ पर, और इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के टॉपिक जो मैंने डाले हैं वो सिर्फ बायो के हैं। जैसे कि देखिए ट्वेल्थ क्लास का बायो बायोटेक्नोलॉजी का पार्ट है, सेल साइकिल है, ह्यूमन स्केलेटन है। तो ये सारी जो वीडियोस हैं प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करें ताकि बच्चों को बेनिफिट हो सके। तो स्टूडेंट्स आज हम टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं carbon एंड इट्स कंपाउंड। तो इस चैप्टर, ये टेंथ क्लास का चैप्टर है आपका, फोर्थ चैप्टर है जो डिस्कस कर रहे हैं। बेसिक बेसिक सारे पॉइंट्स मैं आपको यहाँ पर क्लियर कराऊंगी। टेंथ क्लास का टॉपिक है ये, चैप्टर नंबर फोर है। तो देखिए सबसे पहले carbon होता क्या है और carbon की valency कितनी होती है। देखिए अकरेंस ऑफ carbon की बात करते हैं। carbon जो होता है एटमॉस्फेयर में हर जगह पर मिलता है, इनसाइड the earth crust है ही सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट जो है ये, और सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म का एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है। और carbon जो होता है वो प्रेजेंट होता है जैसे कि फ्यूल वुड है, कोल, चारकोल, इन सब के अंदर, पेट्रोलियम वगैरह सब के अंदर क्या होता है, carbon होता है। carbon की डिफरेंट फॉर्म भी मिलती है, जैसे कि free state में जब ये होता है तो Diamond है, graphite है, fullerenes है, तो उस फॉर्म में भी ये इजीली फाउंड हो जाता है। नेक्स्ट जो बॉन्डिंग होती है carbon की, ये कोवलेंट बॉन्ड बनाता है, सहसंयोजी आबंध। हिंदी में इसको हम कहते हैं कोवलेंट बॉन्ड को सहसंयोजी आबंध कहते हैं। तो देखिए सहसंयोजी आबंध होता क्या है, सहसंयोजी आबंध यानी कि बॉन्डिंग बनाता है ये। कोवलेंट बॉन्ड को हम बोलते हैं सहसंयोजी आबंध। और इसकी जो valency होती है, क्योंकि carbon का जो एटॉमिक नंबर होता है वो होता है सिक्स और ये टू एंड फोर, यानी जो इसकी valency जो है वो है फोर, यानी कि ये फोर इलेक्ट्रॉन्स को दे भी सकता है, फोर इलेक्ट्रॉन को लॉस भी कर सकता है और गेन भी कर सकता है। तो इसकी मोस्टली जो टेंडेंसी होती है स्टेबिलिटी के लिए, वो valency जो होती है वो फोर होती है, mostly it is tetravalent होता है। ये आपको दिख रहा होगा डायग्राम यहाँ पर। और कोवलेंट बॉन्ड बनाता है जब ये शेयर करता है। Sharing of electron make the covalent bond it here. तो देखिए यहाँ पर शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन के कारण ये बन रहा है। कुछ एग्जांपल्स ले लेते हैं, जैसे जो कोवलेंट बॉन्ड बनाते हैं सिंगल के अंदर हाइड्रोजन मॉलिक्यूल है, हाइड्रोजन में जो valency होती है वो वन होती है और इसका जो इलेक्ट्रॉनिक अरेंजमेंट होता है वो वन होता है और ये वन के साथ बनाकर जो है हाइड्रोजन जो है वो स्टेबिलिटी गेन कर लेता है और एच एच इस तरह से बॉन्डिंग करके ये बनाता है। तो ये क्या बनाता है? कोवलेंट बॉन्ड बनाता है। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स गिवन है जैसे कि ऑक्सीजन मॉलिक्यूल है, डबल कोवलेंट बनाता है क्योंकि इसकी जो valency होती है टू सिक्स होती है। सिक्स है, इसका मतलब क्या हो गया कि इसको कंप्लीट ऑक्टेट करने के लिए जो है ऑक्सीजन की जो टेंडेंसी होती है वो होती है, valency जो होती है टू सिक्स होती है। तो इसके बारे में हम डिस्कस करते हैं कि किस तरह से ऑक्सीजन की जो valency होती है टू सिक्स है और टू सिक्स होने के कारण जो है ये किस तरह से बॉन्डिंग बनाता है। तो फॉर्मेशन ऑफ ट्रिपल बॉन्ड बनाता है नाइट्रोजन, और नाइट्रोजन में होता है एन टू होता है इसका स्ट्रक्चर, valency सेवन है, टू फाइव होता है, यानी ऑक्टेट पूरा करने के लिए इसको थ्री इलेक्ट्रॉन्स की ज़रूरत होती है। तो ये अपनी जो है पेयरिंग को कंप्लीट करता है और देखिए यहाँ पर और ट्रिपल बॉन्ड को फॉर्म करता है। यहाँ दिखाई दे रहा होगा आपको एन ट्रिपल बॉन्ड एन। तो ये जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए। नेक्स्ट देखिए कुछ एग्जाम्पल्स हैं जिसमें डायग्राम ड्रॉ किया हुआ है। आ, दो हाइड्रोजन जो एटम्स है, जैसे यहाँ आपको दिखाई दे रहा होगा one one electron and it form the two hydrogen molecule sharing करके बना रहा है और एच एच यानी सिंगल बॉन्ड बना रहा है। फ्लोरीन के अंदर भी जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, क्योंकि इसका जो एटॉमिक नंबर लास्ट में जो होता है वो क्या है, आ, इसको वन की ज़रूरत होती है, यानी सेवन होता है। हाँ, तो valency कंप्लीट करने के लिए इसको शेयर करना पड़ता है और फ्लोरीन मॉलिक्यूल ये बनाता है। तो इस तरह से जो है अपना बॉन्डिंग को शो करता है। दो ऑक्सीजन एटम और carbon जैसे कि सी ओ टू, ये किस तरह से अपना शेयरिंग को कंप्लीट करते हैं। फ्लोरीन जो है और carbon किस तरह से कंप्लीट करते हैं, ये सी एफ फोर जो है किस तरह से इसको ड्रॉ करके आप देख सकते हैं इसको अपनी नोटबुक के अंदर। नेक्स्ट थिंग is important, जो इलेक्ट्रॉनिक जो डॉट स्ट्रक्चर आते हैं वो किस तरह से ड्रॉ करते हैं। देखिए मीथेन का और इथेन का कई बार पूछा जाता है एग्जाम के अंदर। मीथेन जो है वो क्या है, सी एच फोर होता है और इथेन का जो स्ट्रक्चर होता है सी टू एच सिक्स होता है। तो carbon के अंदर valency आपको पता ही है कितनी होती है, फोर होती है, हाइड्रोजन चार है, तो ये शेयर करके इस तरह से अपना स्ट्रक्चर को ड्रॉ कर सकते हैं आप। ऐसे सी टू है और ये एच सिक्स है, ये इस तरह से आप इसको ड्रॉ कर सकते हैं इथेन मॉलिक्यूल को। नेक्स्ट आता है हाइड्रोजन, जो ये हाइड्रोकार्बन्स होते हैं सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड दो टाइप के होते हैं, संतृप्त और असंतृप्त। संतृप्त और असंतृप्त।
असंतृप्त। तो इस तरह से हम इसकी बात करते हैं। तो हाइड्रोकार्बन्स क्या होते हैं, जिसमें carbon और हाइड्रोजन जो होते हैं कंपाउंड्स सैचुरेटेड वो होते हैं जिसमें सिंगल जो है कोवलेंट बॉन्ड बनता है, जैसे कि एल्केन्स हो गया। और असंतृप्त यानी कि अनसैचुरेटेड वो होते हैं जिसके अंदर सिंगल कोवलेंट बॉन्ड ना होके डबल और ट्रिपल जो होते हैं बॉन्ड्स होते हैं, जैसे कि एल्कीन्स एंड एल्काइंस। इनके बारे में अभी हम डिस्कस करते हैं कि क्या होते हैं ये। <clears throat> उससे पहले कुछ फंक्शनल ग्रुप्स होते हैं जिसको हम क्रियात्मक प्रक्रियात्मक जो है <clears throat> groups कहते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि हेलो ग्रुप होता है यानी कि हेलाइड ग्रुप होता है। इसके अंदर सी एल यानी कि क्लोरीन आ जाता है और ब्रोमीन आ जाता है यहाँ पर, तो C H three C L. Alcohol है तो यहाँ पर ओ एच लग जाएगा लास्ट में, जैसे कि हमने कोई भी ले लिया, एल्केन ले लिया या मिथेनॉल ले लिया, मिथेनॉल यहाँ पर एग्जांपल ले सकते हैं, जैसे कि सी मीथेन है सी एच फोर, इसका जो है एच रिप्लेस होके ओ एच से ये रिप्लेस हो जाता है और यहाँ पर लग जाएगा थ्री, ठीक है। और इथेनॉल के अंदर सी टू एच सिक्स आना था, बट यहाँ पर एच जो रिप्लेस हो जाता है वो ओ एच से रिप्लेस हो जाता है। ऐसे ही एल्डिहाइड है, एल्डिहाइड में सी एच ओ लगता है, मिथेनल इसका एग्जाम्पल है, इथेनल इसका एग्जाम्पल है। कार्बोक्सिलिक एसिड के अंदर सी डबल ओ एच लगता है। ये सारे के सारे क्या है, फंक्शनल यानी कि प्रक्रियात्मक ग्रुप्स है। कीटोन में जो है सी ओ, तो इसके अंदर जो नाम हम बोलते हैं वो ऑन होता है, कीटोन जो है तो इथेओन, कुछ इस तरह से हम इसको कह सकते हैं। कार्बोक्सिलिक एसिड में ओइक एसिड लगता है, जैसे मेथेनोइक एसिड, तो इस तरह से हम इसको हम स्टडी कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर प्रोपेओन है, ब्यूटेओन है, तो यहाँ पर एग्जांपल्स आप देख सकते हैं। होमोलोगस सीरीज़ क्या होती है, जैसे कि एल्केन, एल्कीन्स और एल्काइंस की होमोलोगस सीरीज़ होती है जिसके अंदर सक्सेसिव मेंबर्स को हम पढ़ते हैं, जैसे कि एल्केन, एल्कीन, एल्काइन। ये सिंगल बॉन्ड होता है इसके अंदर। एल्कीन्स जो है उसमें डबल बॉन्ड होता है, एल्काइंस में ट्रिपल बॉन्ड होता है। एल्केन का जो फार्मूला होता है C N H two N plus two होता है। जैसे कि अगर सी को अगर मैं वन लूँ और एच जो है टू एन, यानी एन क्या हो गया वन प्लस टू, यानी कि फार्मूला क्या बन गया सी एच फोर। तो फर्स्ट जो है वो मीथेन हो गया, सेकंड जो है इथेन हो गया, थर्ड जो है प्रोपेन हो गया, फोर्थ जो है ब्यूटेन हो गया, पेंटेन हो गया। यानी सक्सेसिव एन नंबर आप जो भी लेंगे उसको आप एच टू एन लिखेंगे प्लस टू कर देंगे, तो ये सारे एल्केन्स बन जाते हैं। एन वर्ड यहाँ पर लगता है। नेक्स्ट is alkenes. Alkene जो होती है वो होता है C N H two N. For example मैं लेती हूँ जैसे कि इथीन। इथीन के अंदर मैंने यहाँ पर सी टू लिया, यानी एन को मैंने टू लिया है, तो एच क्या हो जाएगा, दुगना हो जाएगा, यानी कि फोर। ऐसे ही प्रोपीन को मैंने लिया सी थ्री, तो एच क्या आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा।
Butene C four H eight हो जाएगा, पेंटीन जो है यहाँ पर सी फाइव एच टेन हो जाएगा और इनका हम डायग्राम भी ड्रॉ कर सकते हैं। इसको खोल के आप लिख सकते हैं। बॉन्ड यहाँ पर ध्यान रखिए, यहाँ पर डबल बॉन्ड आएगा, हमेशा ऑलवेज यहाँ पर डबल बॉन्ड आता है। इथीन के अंदर ईन वर्ड लगता है यहाँ पर। नेक्स्ट आता है लास्ट जो है वो है एल्काइंस। एल्काइंस जो है उसका फॉर्मूला जो होता है वो होता है C N H two N minus two. तो यहाँ पर जैसे मैंने लिया टू एच टू एन यानी कि फोर माइनस टू, क्या हो गया formula C two H two. ऐसे ही प्रोपाइन को मैंने लिया तो सी थ्री एच फोर हो गया, ब्यूटाइन लिया तो सी फोर एच सिक्स हो गया। तो यहाँ पर जो बॉन्ड होता है वो होता है ट्रिपल और जो लगता है लास्ट में वो लगता है आइन वर्ड। तो इस वीडियो में यहाँ तक ही एल्काइंस तक हमने डिस्कस किया और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको सोप एंड डिटर्जेंट्स के बारे में बताऊंगी। फाइव नंबर का क्वेश्चन आ जाता है उसके ऊपर। और thanks for watching this video, thanks again, bye.